नमस्कार, Hindi Sahitya Warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। Jrf hindi 2021 की तैयारियों के अंतर्गत इकाई तीन साहित्यशास्त्र हम कर रहे थे और इसमें हमने बहुत सारी चीज़ें पहले ही discuss कर ली थी और इसके साथ ही साथ दो प्रश्नोत्तरियां भी हम साहित्यशास्त्र की कर चुके हैं। अगर आपने अभी तक वो वाले लेक्चर्स नहीं देखे हैं तो एक बार आप प्लेलिस्ट में देखें, जो हमारी इकाई तीन के नाम से प्लेलिस्ट बनी है, वहाँ पर हमारी लगभग बारह तेरह लेक्चर इकाई तीन पर बन गए हैं। और इसके अलावा मॉक टेस्ट में हमने दो मॉक टेस्ट जो है इकाई तीन से कर लिए हैं और मॉक टेस्ट वहाँ पर आपको इकाई तीन के अलावा जो दूसरी हमारी इकाइयाँ हैं यूजीसी नेट के सिलेबस के अंतर्गत, उनसे रिलेटेड भी हमने बहुत सारे मॉक टेस्ट की अपनी जो वीडियोज़ हैं वो मॉक टेस्ट वाली हमारी प्लेलिस्ट में डाल दी हैं, तो आप उन लेक्चर्स को भी एक बार ज़रूर देख सकते हैं। तो इसमें जो तीसरा हमारा साहित्यशास्त्र है, देखिए इसमें जो वक्रोक्ति संप्रदाय के बारे में हम आज discuss करने वाले हैं। वक्रोक्ति संप्रदाय से पूर्व हमने अलंकार संप्रदाय के बारे में पढ़ लिया था। हालांकि अलंकारों में आपने एक चीज़ और देखी होगी जो अभी हम उसको कंप्लीट नहीं कर रहे हैं, क्योंकि जितने भी आपके अलंकार हैं, एक तो उनको उनकी परिभाषाएं या उनकी जो पहचान है वो आपको होनी चाहिए, इससे रिलेटेड एक आधा प्रश्न बनता है, लेकिन यहाँ पर हम उसको नहीं कर रहे हैं, उसको हम ग्रामर के साथ साथ discuss करेंगे। मेनली जो आपके अलंकार संप्रदाय से महत्वपूर्ण चीज़ें थी वो मैंने आपको बता दी हैं। और अगर आपके पास गोविंद पांडे एंड सरस्वती पांडे वाली पुस्तक है तो आप उस पुस्तक को देखिए, वहाँ पर जितने भी आपके अलंकार है उसकी परिभाषाएं आपको मिल जाएंगी और उससे रिलेटेड जो दोहे या जो दूसरी चीज़ें हैं, कविताएं हैं, मतलब जिनकी पंक्तियों से हमें पता चलता है कि इसमें कौन सा अलंकार है, तो आप वहाँ से उस चीज़ को अच्छे से समझ सकते हैं। तो इसके साथ ही साथ हमने रस संप्रदाय के इसके बारे में कर लिया था, बात कर ली थी। और अलंकार संप्रदाय से ही आगे जो एक शाखा है उसकी देखिए वक्रोक्ति, तो वक्रोक्ति संप्रदाय के बारे में हम आज discuss करने वाले हैं। तो चलिए बिना देर किए शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की। सबसे पहले अगर हम बात करें देखिए वक्रोक्ति सिद्धांत की, तो वक्रोक्ति से हम क्या समझते हैं? तो महाकवि जो बाणभट्ट हुए हैं, देखिए उनकी जो रचना है कादम्बरी, तो इसमें इन्होंने वक्रोक्ति का प्रयोग किसके लिए किया है? क्रीड़ा कलाप या परिहास के रूप में किया है। परिहास का मतलब मजाक के लिए, ठीक है, उस रूप में इन्होंने किया है महाकवि बाणभट्ट ने कादम्बरी में, ठीक है। आगे कहते हैं देखिए वक्रोक्ति शब्द दो शब्दों के मेल से बना है, वक्र प्लस उक्ति। वक्र का अर्थ है टेढ़ापन और उक्ति से अभिप्राय है कथन। तो कहने का मतलब क्या है, अतः किसी बात को सीधे ढंग से न कहकर चमत्कारिक रूप से कहा जाना ही वक्रोक्ति मानी जाती है, ठीक है। तो देखिए वक्रोक्ति का मतलब क्या है कि जब हम किसी बात को सिंपल वे में ना कह करके उसको कुछ चमत्कारिक, चमत्कारिक का मतलब होता है आपका कि कुछ विचित्र तरीके से, है ना, अलग तरीके से उस बात को कहते हैं, उसी को कहना उस विचित्रता को ही क्या कहा जाता है, वक्रोक्ति कहा जाता है। तो देखिए इसमें एक उदाहरण आपको जो आपके पास अरिहंत की पुस्तक है उसमें बड़ा अच्छा उदाहरण दिया गया है कि जिसमें जो कहते हैं कि जो अभिज्ञान शकुंतलम में ये शकुंतला की सखु सखी जो अनुसुईया थी, देखिए उसका जो वो है उदाहरण वहाँ से दिया जाता है कि जैसे कोई साधारण व्यक्ति किससे करता है, सामान्य व्यक्ति किसी से प्रश्न करेगा कि आप कहाँ से आ रहे हैं, लेकिन जो अभिज्ञान शकुंतलम में देखिए शकुंतला की जो सखी अनुसुईया है, है ना, उन्होंने राजा दुष्यंत से यह प्रश्न इस प्रकार पूछा कि किस देश की प्रजा को आपने अपने विरह से व्याकुल बनाया। तो देखिए कि अलग तरीके से विचित्रता से इन्होंने इस बात को कहा है कि आपने मतलब किस देश की प्रजा को अपने विरह से व्याकुल बनाया कि आप इतनी सुंदर हैं, है ना, कि आप यहाँ पर हमारे पास आई हैं और पीछे आप किस देश या किस जगह के लोगों को अपने विरह में तड़पता छोड़ गए हैं। तो ये कहने का मतलब है, ये इन्होंने सिंपल इस तरीके से भी पूछ सकते थे कि आप कहाँ से आए हैं, लेकिन उन्होंने क्या किया, विचित्रता इसमें लाई और यही विचित्रता मानी जाती है वक्रोक्ति। तो आई होप आप लोगों को समझ आ गया होगा कि वक्रोक्ति का अर्थ क्या है, मतलब ऐसी बात जिसको आप सीधे ढंग से न कहकर चमत्कारी रूप में प्रयुक्त करते हैं, वही क्या है, वक्रोक्ति है। चलिए अब हम आगे देख लेते हैं कि वक्रोक्ति सिद्धांत के संबंध में इसके प्रवर्तक कौन हुए हैं और क्या-क्या चीज़ें इसमें हम और देखते हैं। तो देखिए अगर हम बात करें वक्रोक्ति सिद्धांत के प्रवर्तक आचार्य की, तो ये आप सब लोग जानते हैं कि इसके जो प्रवर्तक आचार्य माने जाते हैं ये कुंतक को माना जाता है और इन्होंने 10वीं शताब्दी में वक्रोक्ति जीवितम नामक ग्रंथ लिखकर वक्रोक्ति सिद्धांत का प्रणयन किया था। तो एक चीज़ तो ये भी है कि इनका समय कब था, 10वीं शताब्दी के आसपास था और इन्होंने इसी रचना को लिख करके या इस सिद्धांत का जो इन्होंने परिवर्तन किया, कहाँ पर, वक्रोक्ति जीवितम नामक ग्रंथ लिखकर इस संप्रदाय का इन्होंने प्रवर्तन किया हुआ है। तो वक्रोक्ति जीवितम, तो ये ज़्यादा मुश्किल नहीं है इसको याद करना, कुंतक ही है और कुंतक ने वक्रोक्ति जीवितम लिखी है। ठीक है, कुंतक के जो परवर्ती आचार्य हुए हैं देखिए, या पूर्ववर्ती सॉरी, मतलब जो पहले के 10वीं शताब्दी के आसपास इसका समय था, वहाँ तक जो भी अन्य आपके पहले संस्कृत के आचार्य हुए हैं उन्होंने क्या किया है, उन्होंने वक्रोक्ति के ऊपर कुछ ना कुछ चीज़ें कही थी, लेकिन संप्रदाय उन्होंने इसको नहीं माना है। तो देखिए कुंतक के जो पूर्ववर्ती आचार्यों द्वारा वक्रोक्ति संबंधी भिन्न भिन्न मत तो प्रकट किए गए, परंतु परवर्ती आचार्यों ने वक्रोक्ति के काव्य का बाह्य तत्व मात्र होने जैसे विभिन्न कारणों से इस संप्रदाय का समर्थन नहीं किया। तो देखिए जो पूर्व के आचार्य हुए हैं किससे, कुंतक से, उन्होंने तो क्या माना कि आपका जो वक्रोक्ति है उसकी उन्होंने बात कही है, लेकिन जो बाद वाले जो आचार्य हुए हैं उन्होंने क्या माना कि वक्रोक्ति क्या है, वो सिर्फ काव्य के बाह्य तत्व मात्र है, काव्य का बाह्य तत्व है, और इसी के चलते इन्होंने इस संप्रदाय का समर्थन नहीं किया जो उनके बाद के आचार्य हुए हैं। लेकिन फिर भी Vkrokti sampraday अपने आप में साहित्यशास्त्र में एक स्थान रखता है ड्यू टू कुंतक। ठीक है, तो ये चीज़ आपने याद रख लेनी है कि समय कब था कुंतक का, दसवीं शताब्दी के आसपास था, और वक्रोक्ति जीवितम भी इन्होंने दसवीं शताब्दी के आसपास ही लिखी है और इन्होंने वक्रोक्ति सिद्धांत का प्रणयन किया था। पूर्ववर्ती आचार्यों ने संप्रदाय के बारे में अच्छी चीज़ें कही है, लेकिन जो आपके उत्तरार्ध के कवि हुए हैं उनके बाद के, उन्होंने इस चीज़ को नहीं माना है। ठीक है, आगे है देखिए इसके पश्चात कि आपकी जो वक्रोक्ति की सर्वप्रथम व्याख्या किसने की। तो अब हम देख लेते हैं कि जो अलग अलग आचार्य हुए हैं उन्होंने वक्रोक्ति जो सिद्धांत है उसको निरूपित करने के लिए अपने अपने मत प्रस्तुत किए हुए हैं। तो सबसे पहले अगर हम बात करें देखिए वक्रोक्ति के संबंध में जो आचार्य भामह हुए हैं छठवीं शताब्दी के काव्यालंकार में वो चीज़ क्या चीज़ कहते हैं, देखिए इन्होंने कहा है कि वक्रोक्ति की जो व्याख्या करने वाले प्रथम आचार्य भामह हैं। तो ये हमने पहले ही इस चीज़ को पढ़ लिया था कि सर्वप्रथम आचार्य भामह ने ही वक्रोक्ति का क्या किया था, विशद विवेचन इन्होंने प्रस्तुत किया हुआ था। तो जब हम भामह के काव्य अलंकार के बारे में या फिर अलंकार संप्रदाय के बारे में पढ़ रहे थे, वहाँ पर हमने इस चीज़ को विस्तार से और अच्छी तरीके से इसके बारे में जान लिया था। ठीक है, तो ये क्या मानते हैं देखिए भामह के अनुसार क्या है, अलंकार काव्य की आत्मा है और उन अलंकारों के मूल में क्या है, वक्रोक्ति है। तो इस तरीके से हम कहा कह सकते हैं कि जो आचार्य भामह हुए हैं उन्होंने अलंकारों के मूल में या किसको माना है, वक्रोक्ति को ही सब अलंकारों का ये मूल मानते हैं। तो ये चीज़ इनके संबंध में बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है आपके भामह के संबंध में। तो भामह जो है वक्रोक्ति की व्याख्या करने वाले पहले ही आचार्य माने जाते हैं, ये चीज़ मैंने आपको बता दी है। और वक्रोक्ति का अर्थ ये क्या मानते हैं, देखिए अतिशयोक्ति मानते हैं और इस संपूर्ण अलंकारों का मूल इन्होंने इसको घोषित किया है। तो मतलब अतिशयोक्ति को ही इन्होंने क्या नाम दिया कि अतिशयोक्ति ही आपका क्या है, आपका वक्रोक्ति है। तो यही चीज़ आगे दंडी भी इस चीज़ को मानते हैं। देखिए आचार्य दंडी ने स्वाभाविक स्वभावोक्ति के अलावा अन्य सभी अलंकारों को वक्रोक्ति का पर्याय माना है। तो देखिए एक चीज़ दंडी ने क्या मानी कि जो भी आपके आचार्य दंडी हुए उन्होंने बोला कि आपका जो स्वभावोक्ति है उसके अलावा जितने भी सभी अलंकार हैं वही क्या है, वक्रोक्ति है। स्वभाव उक्ति से आप समझते हैं कि जो स्वाभाविक उक्ति है, जैसे हम रैंडमली कोई चीज़ बोलते हैं तो वो क्या है, और इसके अलावा जो और चीज़ हम घुमा फिरा के कहते हैं वो उन सबको किस में लेते हैं, वक्रोक्ति के अंतर्गत ये लेते हैं आचार्य दंडी। तो ये चीज़ इनके बारे में मानी जाती है। और जो स्वभावोक्ति है देखिए इसको ये क्या मानते हैं कि ये आदि अलंकार है। ठीक है, उनकी दृष्टि में जो वक्रोक्ति है उसका महत्व कम नहीं है। तो ये चीज़ हम पहले ही बात कर चुके हैं कि जो इससे, इनसे पूर्व के हुए हैं, कुंतक से पूर्व के, वो मानते हैं कि इसमें कहीं ना कहीं इसका महत्व रहता है। ठीक है, वक्रोक्ति के आश्रय ही से जो क्या है आपके समस्त जो अलंकार है उसमें चमत्कार का संप्रेषण होता है। ये भी कौन मानते थे? ये आचार्य दंडी जी मानते हैं। तो देखिए दो चीज़ हैं, दोनों ही आपके आचार्य दंडी और जो भामह हुए हैं, इन्होंने अतिशयोक्ति और वक्रोक्ति को ही, वक्रोक्ति का ही पर्याय इन्होंने माना है। तो ये चीज़ आपने याद रख देनी है। और देखिए जो आचार्य दंडी हुए हैं, इन्होंने संपूर्ण वाङ्मय को दो भागों में विभक्त किया है, स्वभावोक्ति और वक्रोक्ति। तो स्वभावोक्ति को इन्होंने आदि अलंकार माना और दूसरे आपके जो इसके अलावा बचते हैं उनको इन्होंने क्या माना कि वो वक्रोक्ति है। ठीक है, मतलब वो विचित्रता है, है ना, चमत्कारिक है वो चीज़ें। ठीक है, तो ये कौन मानते हैं? ये मानते हैं आचार्य दंडी। तो यहाँ से प्रश्न इस तरीके से बन सकता है कि आचार्य दंडी ने संपूर्ण वाङ्मय को कितने भागों में विभक्त किया है? दो भागों में, स्वभावोक्ति और वक्रोक्ति। और दूसरी चीज़ ये भी पूछी जा सकती है कि आदि अलंकार इन्होंने किसको माना है? तो वो है स्वभावोक्ति अलंकार। ठीक है, इसको इन्होंने माना है आदि अलंकार। ठीक है, और जो आपका ये क्या कहते हैं अतिशयोक्ति, ठीक है, अतिशयोक्ति और वक्रोक्ति, इनको पर्याय किसने माना है? तो इसमें आएगा आपका भामह और दंडी दोनों नाम। तो इस तरीके से प्रश्न बनने की संभावना यहाँ से रहती है और काव्यशास्त्र से कोई ज़्यादा मुश्किल प्रश्न बनते नज़र नहीं आते, फिर भी आपको याद रखना बहुत ज़रूरी है। चलिए आगे अब हम देख लेते हैं इसके पश्चात कि वामन हुए हैं। देखिए वामन और रुद्रट, इन दोनों ने ही इसे अलंकार माना है, एक अलंकार ये मानते हैं इसको। तो देखिए जो वामन है वो क्या कहते हैं, सादृश्य लक्षणा वक्रोक्ति। तो ये कौन मानते हैं? ये मानते हैं आचार्य वामन। ठीक है, आगे जो रुद्रट हैं देखिए इनने इसके कितने भेद किए हैं? दो भेद किए हैं, एक इनका काकु वक्रोक्ति, दूसरा शलेश वक्रोक्ति। तो कोई ज़्यादा चीज़ें इन्होंने इसमें नहीं कही है, सिंपली अलंकार माना है। कौन सा? सादृश्य अलंकार मानते हैं आपके वामन, और रुद्रट ने दो भेद किए, काकु वक्रोक्ति और शलेश वक्रोक्ति। तो सिंपल इन्होंने इसको अलंकार ही माना है, कोई ज़्यादा बात इन्होंने इसके संबंध में नहीं कही है। लेकिन जो आचार्य आनंदवर्धन हुए हैं उन्होंने वक्रोक्ति के महत्व को स्वीकार किया और वक्रोक्ति को वाच्य और ध्वनि को व्यंग्य माना है। तो आनंदवर्धन का समय भी कब है? दसवीं शताब्दी के आसपास है। इन्होंने भी क्या माना है आपका कि आपका जो वक्रोक्ति सिद्धांत है वो महत्व रखता है और महत्वहीन नहीं है। तो इसलिए उन्होंने क्या किया, वाच्य और ध्वनि को व्यंग्य माना है। तो इससे प्रश्न इस तरीके से पूछा जा सकता है कि वक्रोक्ति को वाच्य और ध्वनि को व्यंग्य किसने माना है? तो वह है आपके आचार्य आनंदवर्धन। तो ये थे देखिए पूर्व के जितने भी कुंतक से पहले के आचार्य रहे हैं, इन्होंने कहीं ना कहीं आपके वक्रोक्ति सिद्धांत के महत्व को स्वीकार किया हुआ है। अब हम देख लेते हैं कि आचार्य कुंतक जो वक्रोक्ति सिद्धांत के बारे में क्या कहते हैं, ये हम देख लेते हैं। तो देखिए वक्रोक्ति के प्रवर्तक जो आचार्य हुए हैं ये कुंतक हुए हैं, ये हम सब लोग हम सब लोग इसके बारे में जानते हैं। तो यहाँ पर देखिए वक्रोक्ति के प्रवर्तक आचार्य कुंतक ने वक्रोक्ति को काव्य का जीवन माना है। तो ये क्या मानते हैं, देखिए वक्रोक्ति क्या है, ये काव्य का जीवन है। तो ये लिखते हैं वक्रोक्ति काव्य जीवितम, अर्थात वक्रोक्ति ही क्या है, काव्य की आत्मा है और आत्मा से ही हमारा शरीर क्या है, जिंदा रहता है। आत्मा चली जाएगी तो शरीर हमारा नष्ट हो जाएगा। तो यही चीज़ आपके आचार्य जो कुंतक हैं वो कहते हैं कि वक्रोक्ति काव्य जीवितम, कि वक्रोक्ति ही काव्य की आत्मा है एक तरीके से। ठीक है, वक्रोक्ति का स्वरूप स्पष्ट करते हुए आगे कुंतक लिखते हैं, देखिए वक्रोक्तिरेव वैदग्ध्यम भंगी भणीति रुच्यते। तो ये भंगी भणीति रुच्यते ये कई बार पूछा जाता है कि ये किसकी पंक्तियां हैं, तो ये हैं आपके आचार्य कुंतक की। और आचार्य कुंतक की जो प्रसिद्ध रचना है वक्रोक्ति जीवितम, वहीं पर उन्होंने लिखी है वक्रोक्ति काव्य जीवितम, कि वक्रोक्ति जो है काव्य को जीवित रखे रखती है। ठीक है, आगे है देखिए वक्रोक्तिरेव वैदग्ध वैदग्ध्यम भंगी भणीति रुच्यते, अर्थात वक्रोक्ति कवि कर्म कौशल पर आधारित वाक वैचित्र्य या फिर जिसको कहते हैं चमत्कारपूर्ण, जो हमने पहले भी बात कही थी, अभिव्यक्ति है, जिससे नए अर्थ की उद्भावना होती है। तो देखिए कहने का मतलब क्या है, सिंपल सा इनका वही चीज़ है जो हम पहले भी कर चुके हैं कि नए अर्थ को व्यक्त करने वाला कवि कर्म या कवि कौशल जो है उससे रचित जो चमत्कारपूर्ण कथन होता है वही क्या कहलाता है आपका, वक्रोक्ति कहलाता है। तो जो पहले ही मैंने आपको अभिज्ञान शकुंतलम वाला जो उदाहरण दिया था वही चीज़ यहाँ पर हमने समझनी है कि कुंतक उसी चीज़ को कह रहे हैं कि कवि कर्म कौशल पर आधारित जो वाक वैचित्र है या चमत्कारपूर्ण जो अभिव्यक्ति है, है ना, वही जिससे नए अर्थ की उद्भावना हो जाती है, वही क्या है आपका वक्रोक्ति अलंकार है या वक्रोक्ति है। क्लियर है? तो ये था वक्रोक्ति सिद्धांत आचार्य कुंतक की नज़र में कि कुंतक क्या मानते हैं कि ये काव्य की आत्मा है, ठीक है, और ये जो है आपका चमत्कारपूर्ण अभिव्यक्ति है। क्लियर है? अब हम आगे देख लेते हैं कि आचार्य जो कुंतक हुए हैं, देखिए उन्होंने वक्रोक्ति सिद्धांत के कितने भेद माने हैं। मेनली वक्रोक्ति सिद्धांत के जो कुंतक ने भेद किए हैं वो छह भेद किए हैं, लेकिन इसके अलावा हम देखते हैं कि आपके जो छह भेद हैं इसमें आपके वर्ण विन्यास वक्रता हो गया, पद पूर्वार्ध वक्रता हो गया, पद परार्ध वक्रता हो गया, वाक्य वक्रता, प्रकरण वक्रता और प्रबंध वक्रता। तो मेनली तो ये छह हैं इसमें, ठीक है। लेकिन आप देखेंगे कि जो पद पूर्वार्ध वक्रता है इसके सात आठ या दस के आसपास भेद हैं, ठीक है। तो ये मान लीजिए इनके जो आगे उपभेद हैं उनको मिला के लगभग ये संख्या इनकी पहुंच जाती है अठतीस के आसपास। तो मेनली आपने याद रखना है कि आपने अगर वक्रोक्ति सिद्धांत के जो भेद पूछे जाएंगे किसके अनुसार, आचार्य कुंतक के अनुसार, तो इन्होंने किए हैं ये छः भेद। अगर आपसे पूछा जाए कि कुल मिलाकर इनकी संख्या कितनी तक पहुंचा दी गई है तो अठतीस तक इनकी संख्या पहुंचा दी गई है।
विस्तार से अगर आपने इन भेदों के बारे में जानना है तो आप डॉक्टर भगीरथ मिश्र की जो पुस्तक है देखिए काव्यशास्त्र, उसको ले सकते हैं। वहाँ पर इन्होंने इस चीज़ को बताया हुआ है। तो मेनली यूजीसी नेट की परीक्षा के लिए, हालांकि अभी तक इस तरीके से इतना ज़्यादा डीप प्रश्न वैसे नहीं पूछा गया है, या तो सिंपल ऐसे ही है कि वक्रोक्ति के कुंतक ने कितने भेद किए हैं, यही प्रश्न बनता है कि इसमें छः भेद हैं, या फिर आपने जो मेन चीज़ है वो मैंने आपको यहाँ पर लिख दी है कि इसमें कौन-कौन सी चीज़ें होती हैं, ये पूछी जा सकती है। अगर आप चाहते हैं कि इसके अलावा भी आपने बहुत ही डीपली जाके इनकी स्टडी अच्छे से करनी है और बेहतर तरीके से समझना है तो आप उस पुस्तक को लीजिए। वहाँ पर आपको इसके जो भेद हैं उनको उपभेदों में बांटा गया है और उनके बारे में भी अच्छे तरीके से उदाहरण सहित वहाँ पर समझाया गया है, तो आप उस पुस्तक को ज़रूर लीजिएगा, काव्यशास्त्र डॉक्टर भगीरथ मिश्र की पुस्तक। और वीडियो हमने एक पूरा लेक्चर इसके ऊपर बनाया है कि कौन सी पुस्तकें यूजीसी नेट की परीक्षा के लिए उपयोगी हैं। आप चाहें तो उन पुस्तकों को वाली जो हमारी वीडियो है उसको भी देख सकते हैं। और एक और महत्वपूर्ण चीज़ है दोस्तों, जो चीज़ अभी आप यहाँ पर पढ़ रहे हैं या पीपीटी के ज़रिए मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए होगा तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप के साथ जुड़ सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक दे दिया जाएगा। साथ ही साथ हम वहाँ पर टेलीग्राम ग्रुप में अपने क्विज़ के ज़रिए भी बहुत सारे अपने जो कॉन्सेप्ट्स हैं उनको क्लियर करते रहते हैं क्विज़ के माध्यम से, तो आप चाहें तो वो क्विज़ भी दे सकते हैं। तो चलिए यहाँ पर देख लेते हैं कुंतक ने जो छह भेद किए हैं। सबसे पहले आता है वर्ण विन्यास वक्रता। तो इसमें देखिए ये क्या बोलता है कि जिसमें दो या अधिक वर्ण थोड़े अंतर में बार बार प्रयुक्त हों वही क्या कहलाता है आपका वर्ण विन्यास वक्रता कहलाता है। तो आपने ये चीज़ें याद रखनी है, ये मतलब इनकी जो आ, कि क्या होता है वर्ण विन्यास वक्रता, ये याद रखना है। कई बार पूछा जा सकता है कि जिसमें दो या अधिक वर्ण थोड़े अंतर में बार बार प्रयुक्त हों में कौन सा वक्रोक्ति का होती है, तो वहां पर होती है आपकी वर्ण विन्यास वक्रता। फिर आता है पद पूर्वार्ध। तो पूर्वार्ध से आपने सीधा मतलब लेना है कि पहले, है ना, पद के पहले या शब्द के पहले जो उत्पन्न होने वाली वक्रता होती है उसे हम क्या कहते हैं, पद पूर्वार्ध कहते हैं। और परार्ध का मतलब होता है उत्तरार्ध, मतलब उत्तर बाद की, ठीक है। तो उसमें आ जाएगी आपकी पद परार्ध वक्रता, तो उसके बाद अगर वक्रता हो शब्दों के बाद, ठीक है। वाक्य वक्रता मतलब जहां पर संपूर्ण वाक्य में ही वक्रता हो। वक्रता से आप आई होप आप समझ रहे होंगे कि वक्रता का मतलब वही चीज़ है जो चमत्कार है, उक्ति वैचित्र्य जो है वही है आपका, जहां पर हमें संपूर्ण वाक्य में वो चीज़ देखने को मिले वही है वाक्य वक्रता। अगर हम बात करें देखिए प्रकरण वक्रता की, तो पूरा के पूरे प्रकरण में मान लीजिए कोई चीज़ वो कह रहा है कवि, तो वहां पर अगर हमें देखने को मिले वक्रता चमत्कारपूर्ण या अलंकारिकता या फिर वक्रोक्ति, वही क्या है, वक्रता है, ठीक है। सृजन के उत्साह से प्रेरित होकर जब कवि अपने काव्य विवेचन में अपूर्व उत्कर्ष उत्पन्न करता है, तो देखिए ये चीज़ बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है कि जब कोई व्यक्ति या लेखक या साहित्यकार क्या कर रहा है, सृजन कर रहा है और वो उत्साह से प्रेरित होकर अपने काव्य विवेचन में उत्कर्ष उत्पन्न करता है, तो उसको ही क्या कहते हैं, प्रकरण वक्रता कहते हैं। ठीक है, प्रबंध वक्रता है, देखिए जैसे प्रबंध काव्य इत्यादि हम लिखते हैं उसके समग्र सौंदर्य से संबंधित इसको माना जाता है। ठीक है, तो आपके जितने भी जैसे प्रबंध काव्य हो गया, महाकाव्य हो गया, नाटक इत्यादि से हमें जो सौंदर्य होता है ना, सौंदर्य से संबंधित जो बात कही जाती है उसका मतलब ये है प्रबंध वक्रता से। तो ये छह भेद माने गए हैं वक्रोक्ति के कुंतक के द्वारा। तो मेनली जो महत्वपूर्ण चीज़ें आपको वक्रोक्ति सिद्धांत में देखने को मिलती हैं, एक तो वही है। पहला प्रश्न ये है कि इसके संस्था सॉरी प्रवर्तक कौन है, तो वो आचार्य कुंतक हुए हैं। और इसको सबसे पहले मूल किसने माना है सब अलंकारों का वक्रोक्ति को, तो वो आचार्य भामह ने माना है। और आचार्य भामह और दंडी के बीच में एक कॉमन चीज़ यही है कि इन्होंने अतिशयोक्ति को ही क्या कहा है, वक्रोक्ति कहा है, कि वही इसके पर्याय हैं। अगर हम बात करें वामन ने, तो वामन ने सादृश्य मूलक लक्षणा अलंकार इसको नाम दिया हुआ है। ठीक है, रुद्रट ने इसके दो भाग किए, काकु वक्रोक्ति और श्लेष वक्रोक्ति। और आनंदवर्धन ने क्या किया, आपका जो इन्होंने माना वाच्य, वक्रोक्ति को वाच्य और ध्वनि को व्यंग्य इन्होंने माना है। और वक्रोक्ति के छह भेद किसने किए, आचार्य कुंतक ने किए हैं। कुंतक की जो प्रसिद्ध रचना है वक्रोक्ति काव्य जीवितम, ठीक है, या वक्रोक्ति जीवितम। तो ये महत्वपूर्ण चीजें थी। अब हम देख लेते हैं इसके पश्चात कि जो हिंदी के आलोचक हैं वो वक्रोक्ति के संबंध में क्या कहते हैं। देखिए डॉक्टर प्रताप नारायण टंडन के शब्दों में कि वक्रोक्ति सिद्धांत काव्य में समावेशित चमत्कारिक तत्वों को निरूपित करने वाला सिद्धांत है। तो कुल मिलाकर घुमा फिरा के सभी चीज़ें क्या कह रहे हैं, एक तरीके की ही बातें कह रहे हैं कि वक्रोक्ति क्या है, वो काव्य में समावेशित जो चमत्कारिक तत्व हैं उनको निरूपित करता है और साथ ही साथ कुंतक द्वारा जो प्रतिपादित यह काव्य सिद्धांत संपूर्ण काव्य सौंदर्य का निरूपण करता है। तो ये कौन मानते हैं, डॉक्टर प्रताप नारायण टंडन। आगे देखिए आचार्य रामचंद्र शुक्ल, तो ये कहते हैं कि वचन की जो वक्रता भाव प्रेरित होती है वही काव्य होती है, है ना। तो सिंपल सी इनकी भी परिभाषा है। आगे देखिए शुक्ल के संबंध में ये वाली जो पंक्ति है आखिर वाली, ये बहुत ज़्यादा मायने रखती है, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है यूजीसी नेट के लिए। देखिए कैसे, देखिए शुक्ल ने क्रोचे की अभिव्यंजनावाद को भारतीय वक्रोक्ति का ही विलायती उत्थान कहा है। तो हो सकता है प्रश्न इस तरीके से पूछा जाए कि शुक्ल ने जो भारतीय वक्रोक्ति है उसको किसका विलायती उत्थान कहा है। आपको अभिव्यंजनावाद दिया जा सकता है, आपको विखंडनवाद दिया जा सकता है, संरचनावाद दिया जा सकता है, या आपको उदात्तवाद दिया जा सकता है। तो आपने मेनली याद रखना है कि आपका जो वक्रोक्ति है उससे किसका संबंध माना जाता है, अभिव्यंजनावाद का माना जाता है। और अभिव्यंजनावाद के प्रवर्तक किसको माना जाता है, क्रोचे को माना जाता है। और शुक्ल यही चीज़ कहते हैं कि वक्रोक्ति का जो विलायती उत्थान कहा है वो किसका, अभिव्यंजनावाद का। ठीक है, और आप देखते हैं कि जो डॉक्टर नगेंद्र हुए हैं, इन्होंने भी क्या माना है कि जो इनकी एक टीका लिखी है इन्होंने, हिंदी वक्रोक्तितम, वक्रोक्ति जीवितम नाम से, ठीक है, हिंदी वक्रोक्ति जीवित, तो उसमें इन्होंने क्या किया है, क्रोची और कुंतक के मतों की ही समीक्षा की है। तो सिंपल वही चीज़ है कि भारतीय वक्रोक्ति का विलायती उत्थान अभिव्यंजनावाद को ही इन्होंने माना है, ठीक है। तो ये थे आपके जो हिंदी के प्रमुख आलोचक हैं, वो क्या कहते हैं। इसके अलावा डॉक्टर नगेंद्र और जयशंकर प्रसाद देखिए क्या कहते हैं। सबसे पहले डॉक्टर नगेंद्र के शब्दों में देखिए कि वक्रता काव्य का अनिवार्य माध्यम है। तो ये डॉक्टर नगेंद्र कह रहे हैं कि जो आपका वक्रता है, जो चमत्कार है, है ना, उक्ति जो वैचित्र्य है, ठीक है, वो क्या है, काव्य के लिए एक अनिवार्य माध्यम है, यह सत्य है। ये चीज़ क्या मानते हैं कि ये सही है, लेकिन वह उसका जीवित या प्राण तत्व है, यह सत्य नहीं है। तो देखिए जो कुंतक कह रहे हैं कि वो क्या है, प्राण तत्व है, वो उसकी आत्मा है, तो जो नगेंद्र है वो कह रहे हैं कि ये बात सही नहीं है। क्यों सही नहीं है? देखिए वो इसलिए कहते हैं कि अनिवार्य माध्यम का भी अपना एक महत्व है। आगे इनकी ये परिभाषा इस तरीके से है, क्योंकि मैंने आपको आधी ही रख दी है यहाँ पर। इसके बाद ये कहते हैं कि अनिवार्य माध्यम का भी अपना एक महत्व है, क्योंकि व्यक्ति के अभाव में आत्मा की अभिव्यक्ति संभव नहीं है। तो देखिए अगर मान लीजिए व्यक्ति ही नहीं होगा तो आत्मा ही नहीं होगी, आत्मा को भी किसी न किसी शरीर की जरूरत पड़ती है ना, तो इसलिए ये कहते हैं कि आपका जो वक्रता काव्य का अनिवार्य माध्यम है सत्य है, लेकिन उसका जीवित या प्राण तत्व है यह चीज़ बिल्कुल भी नहीं है। तो ये कौन मानते हैं, डॉक्टर नगेंद्र मानते हैं। तो आगे देखिए जयशंकर प्रसाद क्या कहते हैं, ये कहते हैं कि शब्द और अर्थ की यह स्वाभाविक वक्रता विच्छिन्न छाया और कांति का सृजन करती है। इस वैचित्र्य का सृजन करना विदग्ध कवि का ही काम है। विदग्ध कवि का काम है मतलब जो समर्थ कवि है उसका ही काम है आपकी वक्रता लाना। हर कोई व्यक्ति जो है काव्य में आपको उक्ति वैचित्र्य या चमत्कार उत्पन्न नहीं कर सकता, तो इसलिए विदग्ध होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। ठीक है, तो ये थे अलग अलग विद्वान। आपके पहले संस्कृत के आचार्यों के बारे में हमने पढ़ा कि वो क्या मानते हैं, और उसके पश्चात हिंदी के जो आलोचक थे उनकी नज़र में वक्रोक्ति क्या है, ये चीज़ें हमने अभी देख ली। अब हम देख लेते हैं कि आपके जो वक्रोक्ति सिद्धांत है उसकी महत्वपूर्ण और सबसे बड़ी विशेषता किसे माना जाता है। तो यहाँ पर देखिए सिंपल सा लिखा गया है कि वक्रोक्ति सिद्धांत की एक बहुत बड़ी विशेषता यह है कि इसमें कवि व्यापार को महत्व देकर कवि व्यक्तित्व पर भी प्रकाश डाला गया है। तो देखिए कवि कर्म की बात आ रही थी ना इसमें कि आपका जो कवि कर्म होना चाहिए वो क्या होना चाहिए कि उसमें चमत्कार उत्पन्न करने की क्षमता भी होनी चाहिए। ऐसा नहीं है कि उसमें वो चीज़ है ही नहीं, अलंकार या आपकी उक्ति वैचित्र्य की बात उसमें नहीं है, चमत्कार उत्पन्न करने की बात उसमें बिल्कुल भी नहीं होगी। तो वो क्या है, वो नहीं हो सकता, उसमें अलंग वो अलंकार क्या कहते हैं आपका वक्रोक्ति उसमें नहीं हो सकती, अतिशयोक्ति इत्यादि जो चीज़ें, ये चीज़ें उसमें नहीं हो सकती, ठीक है। और ये चीज़ हम देखते हैं कि जिसकी चर्चा अन्य सिद्धांतों में नहीं हुई है, तो सबसे बड़ी विशेषता ये मानी जाती है। तो देखिए अगर आपको इस तरीके से प्रश्न आ जाए, मान लीजिए आपको ये कहा गया कि आपके जो वक्रोक्ति सिद्धांत है उसके छह भेद आचार्य कुंतक ने किए हैं, ठीक है, ये कथन सही है। आगे ये आता है कि कब इसमें कवि व्यापार को महत्व न देकर कवि व्यक्तित्व पर ही प्रकाश डाला गया है, तो ये कथन अपने आप में गलत हो जाएगा। तो इस तरीके से तीन चार कथन आपको दे दिए जाते हैं। देखिए तो वहां पर इस चीज़ को आपने याद रखना है कि इसमें कवि व्यापार को महत्व दिया गया है, ठीक है, साथ ही साथ कवि के व्यक्तित्व पर भी प्रकाश डाला गया है। तो ये चीज़ क्या है आपके वक्रोक्ति सिद्धांत के संबंध में महत्वपूर्ण मानी जाती है। और एक और चीज़ है, आपको इस तरीके से प्रश्न पूछ पंक्ति और मिल सकती है कि सबसे पहले वक्रोक्ति को सब अलंकारों का मूल भामह ने माना है या दंडी ने माना है। अगर भामह ने माना है तो सही है, दंडी ने माना है तो गलत है, ठीक है। तो इस तरीके से भी आपने इन चीज़ों को याद रखना है। ऐसे प्रश्न यूजीसी नेट की परीक्षा में बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं। तो ये था पूरा का पूरा वक्रोक्ति सिद्धांत। इसके संबंध में जो महत्वपूर्ण पहलू थे, महत्वपूर्ण तथ्य थे, वो मैंने आपके बीच में रख दिए हैं। अगर आपने जो वक्रोक्ति के भेद हैं उनको पढ़ना है तो एक बार फिर से मैं आपके लिए वही चीज़ कहूँगा कि आप काव्यशास्त्र की पुस्तक लीजिए, चाहे आपके पास वही बुक हो या फिर कोई और पुस्तकें हैं, वहाँ पर भी आपको ये चीज़ अच्छे से मिल जाएगी। तो फिलहाल वक्रोक्ति सिद्धांत में जो महत्वपूर्ण बिंदु थे, I hope आप लोगों को समझ आ गए होंगे। अगर आपको कहीं पर भी कोई भी डाउट नज़र आता है तो आप कमेंट सेक्शन में जाकर बेझिझक हमसे अपने विचार साझा कर सकते हैं, टेलीग्राम ग्रुप के साथ जुड़ सकते हैं, वहाँ पर आप मुझे पर्सनली भी मैसेज कर सकते हैं कि ये चीज़ हमें अच्छे तरीके से समझ नहीं आ रही है, तो हम आपके डाउट्स क्लियर करने के लिए ही यहाँ पर बैठे हुए हैं। तो चलिए फिलहाल आज के लिए इतना ही दोस्तों। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को subscribe करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो फिर मिलेंगे नई ऊर्जा और नई स्फूर्ति के साथ, तब तक के लिए शुक्रिया, जय हिंद।